साहू जी महाराज विश्वविद्यालय Kanpur University ने सेशन एकेडमिक सेशन 2021-22 के द्वितीय और तृतीय यानी कि सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का रिवाइज्ड एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी कर दिया गया है। जो परीक्षाएँ 12 मई 2022 से शुरू होने जा रही हैं तो इसी के तहत यूनिवर्सिटी ने एग्जामिनेशन शेड्यूल को जारी कर दिया है। छत तो आप इस पर देख सकते हैं कि छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर यानी कि BA 2nd year वर्ष के संस्थागत व्यक्तिगत एकल यानी कि BA 2nd year के regular re admitted student single subject के जो परीक्षार्थी हैं 2022 का कार्यक्रम जारी कर दिया गया है। ये परीक्षाएँ 12 मई 2022 से शुरू हो रही हैं। इनकी जो टाइमिंग है वह सुबह 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक की टाइमिंग है। इस बार यूनिवर्सिटी ने लागू किया है कि कुछ पेपर आपके थ्योरी बेस्ड होंगे और कुछ पेपर आपके ऑब्जेक्टिव टाइप्स होंगे, यानी कि जो भी पेपर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप्स होगा, जो मल्टीपल ऑब्जेक्टिव टाइप्स होगा, उसकी जो परीक्षाएँ हैं वह 2 घंटे की होंगी और थ्योरी बेस्ड एग्जाम्स की परीक्षाएँ 3 घंटे की होंगी। तो आपको इस डेट शीट में एग्ज़ाम डेट की डेट दी गई है, दिन दिया गया, उसी के साथ में आपको समय भी दिया गया है, सब्जेक्ट का नाम दिया गया है और आगे प्रश्न पत्र दिया गया है कि ये प्रथम प्रश्न है, सेकंड, थर्ड, यानी कि फर्स्ट पेपर है, सेकंड पेपर है, थर्ड पेपर है। और उसी के तहत आपको इसमें यह भी मेंशन किया गया है कि यह पेपर सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। तो इसमें देखते हैं 12 मई 2022 से जो पेपर शुरू हो रहा है इसकी टाइमिंग है 9 बजे से लेकर 12 बजे तक। शारीरिक शिक्षा प्रथम प्रश्न पत्र है, सब्जेक्टिव पेपर होगा। 13 मई 2022 9 बजे से लेकर 12 बजे तक शारीरिक शिक्षा। उसी के तहत इस पे देखते हैं कि जैसे हमारा ये गृह विज्ञान है तो 18 मई 2022 को होना है, तो 9 बजे से लेकर 12 बजे तक जो सैन्य अध्ययन है उसका सब्जेक्टिव पेपर द्वितीय है और गृह विज्ञान ऑब्जेक्टिव पेपर का द्वितीय का ऑब्जेक्टिव पेपर होगा। उसी प्रकार से मैथमेटिक्स गणित का आपका जो है सब्जेक्टिव पेपर होगा। पर्यावरण अध्ययन जो आपका 22 मई 2022 है उसका पेपर ऑब्जेक्टिव होगा। तो ये है BA 2nd year Chhatrapati Shahu ji Maharaj विश्वविद्यालय की एग्जामिनेशन date sheet. तो ये परीक्षाएँ 12 मई 2022 से शुरू होकर के आपकी चलेंगी 22 मई 2022 तक।